Hey guys, welcome back to the brand new exciting video. My name is तो गाइस आज मैं करने वाला हूँ Vivo V thirty versus Vivo V twenty nine इन दोनों फ़ोन का Camera Test. तो उम्मीद है आपको आज का जो वीडियो है पसंद आएंगे। लेकिन गाइस यार बोल बोल के थक गया, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, खुद के पैसों से फ़ोन को बाय करके। यहाँ पर मैं इनकम इनकम सब कुछ शो करा देता हूँ, आपको पता है बहुत मेहनत कर रहा हूँ यार मेरे चैनल पे, एंड इतना अच्छा क्वालिटी कंटेंट आपको देने की कोशिश करता हूँ। आप वीडियो देखो, अगर ना अच्छे लगे तो अनसब्सक्राइब करना एंड डिसलाइक जरूर करना, मैं बोल रहा हूँ। बट अगर अच्छे लगे वीडियो, अच्छे लग रहे हैं वीडियोस भी देख रहे हो बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, ये तो गलत बात है, है ना गाइस। इतना मेहनत कर रहा हूँ एज माई करियर के तौर पर मैं यूट्यूब को चूज़ किया हूँ, तो इस बात को ज़रा सोचना गाइस। प्लीज़ चैनल पर अगर नए हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर देना। एंड अगर वीडियो अच्छे लगे तो यार एक लाइक कर देना। सिर्फ और सिर्फ 100 लाइक का मैं टारगेट लगा रहा हूँ। लोग तो हज़ार दस हज़ार लाइक का टारगेट लगाते हैं, मैं सिर्फ 100 लाइक का लगा रहा हूँ। उम्मीद है आप जरूर से पूरा कर दोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
ओके तो सबसे पहले camera setup and camera setup के बारे में बता के मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करना चाहता, इसलिए मैं लिख दिया हूँ यहाँ पर। आप अगर इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को पॉज करके पढ़ लेना। ये है vivo v30 का कैमरा सेटअप एंड ये अभी आप देख रहे हो vivo v29 का कैमरा सेटअप। वही सब सबसे पहले करेंगे हम कलर एक्यूरेसी टेस्ट। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों ही फ़ोन ज़्यादा बूस्टेड कलर प्रोवाइड कर रहा है। जो vivo v29 है वो थोड़ा ज़्यादा ही बूस्टेड है compare to vivo v30, जैसे कि आप देख सकते हो। ओके, बाकी एक और मैं आपको फ़ोटो दिखाता हूँ। इस वाले फोटो में भी गाइज आप देख सकते हो, मैं बोलूँगा vivo v30 जो है वो है थोड़ा सा वार्म टोन देखने को मिल रहा है, जबकि vivo v29 में थोड़ा सा कोल्ड टोन देखने को मिल रहा है। हालांकि दोनों ही फोटो को मैंने एज डिफ़ॉल्ट विविड मोड पे क्लिक किया है। ओके, मतलब आपको पता है डिफ़ॉल्ट मोड पे फ़ोन को पॉकेट से निकाल के जिस मोड पे फोटो क्लिक होता है उस मोड पे मैं सिंपल रखने की कोशिश किया हूँ। दोनों ही बूस्टेड है बट स्लाइटली मैं बोलूँगा कूलर साइड का एंड वार्म साइड का फर्क है। ओके गाइस, तो अब है इन दोनों का अल्ट्रा वाइड कैमरा का फोटो। एंड अल्ट्रा वाइड कैमरा में सबसे पहली बात तो आपको ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू देखने को मिल जाता है vivo v30 में compare to vivo v29। In fact जो डिटेलिंग लेवल है वो भी गाइज आप देख सकते हो। मैं अगर यहाँ पर जूम करके आपको दिखाता हूँ, I hope कि आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर डिटेलिंग लेवल वगैरह आप देख सकते हो, डेफिनेटली जो vivo v30 का है वो ज़्यादा है। इनफैक्ट मिडिल में भी अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो मिडिल में भी गाइज आप देख सकते हो ज़्यादा है। ये होना भी चाहिए क्योंकि vivo v30 में आपको 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है, जबकि सिर्फ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है जो vivo v29 है इसके अंदर। ये दोनों ही का मेन सेंसर का फोटो एंड मेन सेंसर में गाइज आप देखो दोनों ही 50 मेगापिक्सल का है। मेनली जो फ़र्क है वो है आप देख सकते हो कलर्स वगैरह में। बाकी डिटेलिंग लेवल तो दोनों ही का ऑलमोस्ट सिमिलर है। इनफैक्ट दोनों ही 50 मेगापिक्सल का फोटो है। इनफैक्ट मैं तो बोलूँगा वीवो डिटेलिंग लेवल मुझे स्लाइटली vivo v29 का ज़्यादा देखने को मिल रहा है compare to vivo v30, जैसे कि आप देख सकते हो। बट ओवरऑल कलर्स वगैरह मुझे vivo v30 का अच्छा लग रहा है compare to vivo v29। आपको कौन सा फोटो अच्छा लगा नीचे कमेंट करके जरूर से बताना। बाकी कैसे है इन दोनों ही का टू एक्स फोटो। अब टू एक्स में गाइज आप देख सकते हो, अगर मैं जूम करके आपको डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाता हूँ तो दोनों ही फोटो सिमिलर है डिटेलिंग लेवल के मामले में, जैसे कि आप देख सकते हो। आ, बाकी यहाँ पर मैं बोलूँगा स्लाइटली मुझे जो स्किन टोन है प्रॉपरली अच्छा लग रहा है जो vivo v30 है इसका compare to vivo v29। Vivo v29 थोड़ा सा कूलर साइड में है एंड vivo v30 थोड़ा सा वार्म साइड में है, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। आप कैसे हैं इन दोनों का ten x zoom photo ten x में डेफिनेटली आप देख सकते हो vivo v30 ने काफ़ी अच्छा काम किया है compare to Vivo V29। In fact इससे ज़्यादा अगर जूम किया जाए तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो डेफिनेटली vivo v30 ने vivo v29 से काफ़ी अच्छा जूम किया है। अब कैसे है इन दोनों का high res photo high res photo मतलब दोनों ही के अंदर आपको पचास मेगा पिक्सल का सेंसर देखने को मिलता है। तो मैंने पचास मेगा पिक्सल में फोटो क्लिक किया है एंड अगर मैं आपको जूम करके डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाता हूँ तो फिर यहाँ पर आप देख सकते हो स्लाइटली vivo v30 ज़्यादा है। जैसे कि आप हेयर की तरफ देखो, आई होप कि आपको समझ आ जाएगा। ओके, जैसे कि आप देख सकते हो। ओके, तो डिटेलिंग लेवल के मामले में स्लाइटली इंप्रूवमेंट तो हुआ है vivo v30 के अंदर। अब वैसे सेल्फी एंड सेल्फी में डेफिनेटली मैं बोलूँगा दोनों ही ने अच्छा काम किया है, बट जो शैडो हाईलाइटेड कंट्रोल है वो आप देख सकते हो कि डेफिनेटली vivo v29 ने अच्छे से हैंडल किया है, क्योंकि पीछे आप देख सकते हो और जो क्लाउड वगैरह है उसको आप विजिबल है, जबकि यहाँ पर पूरा ब्लोन आउट हो गया। अब देखो ये vivo v30 एकदम नया फ़ोन है, प्री रिलीज सॉफ्टवेयर है, तो अभी अपडेट आएगा एंड फिक्स हो जाएगा। बाकी डिटेलिंग लेवल के मामले में मैं डेफिनेटली बोलूँगा vivo v30 ने डिटेलिंग लेवल ज़्यादा प्रोवाइड किया है। ओके ओके गाइस, तो अब जिसके लिए आप वेट कर रहे थे मेनली अब है portrait photography test. And यहाँ पर portrait photography में गाइस मेनली जो फ़र्क मुझे दिखाई दे रहा है वो है कलर एंड स्किन टोन में। एंड यहाँ पर अभी आप देख सकते हो गाइस डिटेलिंग लेवल दोनों ही का ऑलमोस्ट सिमिलर है। बाकी स्पेशली जो फ़र्क है वो है स्किन टोन में। स्किन टोन आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ किसका अच्छा लग रहा है। मुझे स्लाइटली vivo v30 का स्किन टोन अच्छा लग रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो थोड़ा सा आई प्लीजिंग दिखाने की कोशिश किया है। बाकी एच डी एक्शन भी दोनों ही का काफ़ी सही है, जैसे कि आप देख सकते हो। बाकी एक और फोटो मैं आपको दिखा देता हूँ, इस वाले फोटो में भी गाइज आप देख सकते हो एच डी एक्शन दोनों ही का काफ़ी अच्छा है। बाकी जो कलर एंड स्किन टोन है स्पेशली वो मुझे डेफिनेटली vivo v30 का अच्छा लग रहा है। बाकी ये है इन दोनों का two X portrait and two X में दोनों ही फ़ोन में आप portrait फोटो कैप्चर कर सकते हो। एंड यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो जो ह्यूमन फेस है उसको थोड़ा सा ज़्यादा ही बूस्टेड कर दिया, अननेचुरल सा लग रहा है vivo v29 के अंदर, जबकि vivo v30 आप देख सकते हो यहाँ पर जो शैडो पोर्शन है उसको अच्छे से मेंटेन किया है। यहाँ पर थोड़ा सा ब्राइट पोर्शन को थोड़ा सा ब्राइट दिखा है, मतलब स्किन पे आप हर एक शैडोज जो पड़ा हुआ है वो आप देख सकते हो। तो इस मामले में डेफिनेटली मैं बोलूँगा अच्छा काम किया है। इनफैक्ट जो एच डी एक्शन है वो आप देख सकते हो हेयर की तरफ, वो भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन करने की कोशिश किया है। इनफैक्ट जो डिटेलिंग लेवल वगैरह है वो भी आप देख सकते हो, डिटेलिंग लेवल टू एक्स में डिटेलिंग लेवल में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। ओके
तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर थोड़ा सा अंधेरा है, इसलिए हम ऑरा लाइट को अभी टेस्ट करेंगे। जो ऑरा लाइट है आप देख सकते हो ऑटो में मोड पे मैं ऑन कर रहा हूँ। ओके, एंड यहाँ पर भी जो ऑरा लाइट है इसको भी मैं ऑटो मोड पर एक क्लिक करता हूँ फोटो, ठीक है। तो सबसे पहले ट्वेंटी नाइन में, अभी थर्टी में।
एंड यहाँ पर गाइज मैंने ऑरा लाइट को यूज़ करके portrait फोटो क्लिक किया था। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो गाइज जो एच डी एक्शन वगैरह है यहाँ पर आप देख सकते हो मिस कर दिया है vivo v29 ने, जबकि vivo v30 ने काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो vivo v30 का मुझे portrait फोटो अच्छा लगा। ओके गाइज, तो अब ये है night mode photo. And night mode पे गाइज आप देख सकते हो दोनों ही फोटो मैं मैं बोलूँगा अगर जूम करके डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाता हूँ स्लाइटली vivo v30 का ज़्यादा है, पर सच बताऊँ तो गाइज ह्यूज कुछ फ़र्क नहीं है। नाइट मोड में दोनों ही इक्वली ओवरऑल मतलब सेम ही परफॉर्मेंस दे रहा है।
और गाइस तो अभी ये है इन दोनों का फ़ोन कैमरा का वीडियोग्राफी। आप नीचे कमेंट करके बताना किसका अच्छा लग रहा है। अभी डायरेक्टली मेरे फेस के ऊपर
सूरज आ रहा है, ओके, हम्म, जैसे कि आप देख सकते हो। बाकी किसका अच्छा लग रहा है आप नीचे कमेंट करके बताना। बाकी एक और फीचर्स है, काफ़ी अच्छा फीचर्स आया है वीवो के अंदर। अगर आप बैक कैमरा में बैक कैमरा में शिफ्ट कर सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो फ्रंट कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड करते करते फिर से मैं फ्रंट कैमरा में शिफ्ट कर लिया। ये आपको vivo V29 series में देखने को नहीं मिलता है। ओके गाइस, तो अभी ये रिकॉर्ड हो रहा है दोनों ही फ़ोन का, आप देख सकते हो पीछे से सूरज आ रहा है। आप बताओ किसका क्वालिटी आपको अच्छा लग रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो दोनों ही फ़ोन काफ़ी अच्छा है। आप नीचे कमेंट करके बताओ किसका अच्छा है। बाकी गाइस अगर मैं एक बार फोकसिंग टेस्ट करता हूँ तो फिर आप देख सकते हो फोकसिंग किसका अच्छा है, आप नीचे कमेंट करके बताना। ओके, बाकी एक बार वॉक करो, হাঁটো পেছন দিকে, পেছন দিকে মুখ করে, যেমন হাঁটিস नॉर्मल हाঁटिस। तो अभी आप बताना वॉक करने पर तो दोनों ही फ़ोन के अंदर आपको वॉइस वगैरह देखने को मिल जाता है। तो अभी वॉक कर रहे हैं, दौड़ने पर भी देख सकते हो किसका स्टेबलाइजेशन वगैरह अच्छा है, ठीक है दोनों ही का।
अब गाइज मैं बाद में जब मेरे कंप्यूटर में चेक किया तब मुझे पता चला कलर्स वगैरह मुझे स्लाइटली vivo v29 का अच्छा लग रहा है। स्पेशली आपको vivo v29 में थोड़ा सा वार्म टोन देखने को मिल रहा है, बट vivo v30 में थोड़ा सा आपको रेडिश टोन देखने को मिल रहा है। अब देखो ये प्री रिलीज सॉफ्टवेयर है, हो सकता है फ्यूचर में और भी अपडेट आएंगे, बट जो स्टेबलाइजेशन है वो डेफिनेटली vivo v30 का अच्छा है compare to vivo v29। अब गाइस ये है दोनों ही वीडियो का स्लो मोशन वीडियो। दोनों ही फ़ोन में आप ten eighty P one hundred and twenty F P S में स्लो मोशन रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी सेवन ट्वेंटी पी में टू फोर्टी एफ पी एस पे, मैं, मैं one hundred and twenty F P S पे टेन एटी पी पे किया है। मुझे quality wise vivo v30 slightly अच्छा लगा। आपको कौन सा अच्छा लगा नीचे कमेंट करके जरूर से बताना।
तो अभी गाइस है इन दोनों का पोर्ट्रेट वीडियो, आप बताओ किसका अच्छा लग रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो फोकसिंग कैसा है, बुके इफेक्ट कैसा आ रहा है, नीचे कमेंट करके बताना। मुझे तो दोनों ही काफ़ी अच्छा लग रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो एज डिक्शन वगैरह दोनों ही का अच्छा है। बाकी मुझे यहाँ पर अभी तो देख के vivo v29 अच्छा लग रहा है, आप नीचे कमेंट करके बताना किसका अच्छा है। बाकी स्टेबलाइजेशन वगैरह भी वर्क करो थोड़ा सा, स्टेबलाइजेशन वगैरह भी जैसे कि आप देख सकते हो दोनों ही का अच्छा है।
ओके गाइस, तो जितना मैंने देखा vivo v29 almost six seven month पहले ही रिलीज हुआ था, अभी vivo v30 आ गया है। एंड इन दोनों फ़ोन में मेजर कुछ ह्यूज इंप्रूवमेंट तो मुझे नहीं लगा, बट डेफिनेटली इंप्रूवमेंट तो हुआ है। बट अभी भी दोनों ही phone almost same price point आते हैं, आ, एक दो हज़ार का गैप होगा। तो मुझे लगता है डेफिनेटली एक दो हज़ार के लिए आपको vivo v30 लेना ही सही रहेगा आपके लिए। ओके, क्योंकि बहुत सारे जगह पे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है, स्पेशली लो लाइट में। तो मुझे उम्मीद है आपको आज का जो वीडियो है पसंद आया है। बस इस मेरे वीडियो में मेरा पूरा अंत तक साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.